तो दोस्तों ये है boAt Airdopes 131 truly wireless earbud और आज की इस वीडियो में हम इसके काफ़ी सारे प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो बताने वाले हैं। तो गाइज़ उसके लिए आपको करना क्या, सिंपली वीडियो पर बने रहना। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम काफ़ी सारे यूज़र को आते हैं उसमें ये है कि वो वन साइड वर्किंग नहीं आता, यानी कि एक साइड में साउंड ही नहीं आता। और दूसरा सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो है चार्जिंग इशू का, यानी कि आपका जो एयरबड है वो चार्ज होना बंद हो जाता है। और थर्ड जो प्रॉब्लम यानी कि तीसरा जो प्रॉब्लम है वो है not working का, यानी कि आपका जो एयरबड है वो कनेक्ट ही नहीं हो रहा है। और चौथा प्रॉब्लम जो है वो है कि लाइट ही नहीं ब्लिंक कर रहा है, यानी कि काफ़ी सारे जो प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो एक ही है।
और ये जो सोल्यूशन है वो क्या है वो मैं आप सबको बताने वाला हूँ, तो यहाँ वीडियो पर बने रहना और वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। तो गाइज़ ये कंफर्म करने के लिए तो सबसे पहले आपको करना है कि अपने एयरबड के चार्जिंग केस को चेक करना है। तो ज़्यादातर केस में क्या होगा, आपका जो चार्जिंग केस है वो चार्ज होता होगा। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि चार्जिंग केस को चेक किया कैसे जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चार्जिंग केस के जो पिन है, यानी कि यहाँ पे जो चार्जिंग पॉइंट है, इसे हम देखना है कि हमारा जो चार्जिंग पॉइंट है वो सही है या नहीं। तो यहाँ पे हमारा जो चार्जिंग पॉइंट है बिल्कुल सही दिख रहा है, किसी भी तरह का डस्ट नहीं है। अगर आपके चार्जिंग पॉइंट में किसी भी तरह का डस्ट है तो सिंपल एक पिन से उसे साफ़ कर सकते हो। तो गाइस ये चीज़ें आपने नोटिस करना है। सबसे पहले वहाँ पे आपका जो एयरबड है वो चार्ज होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका जो पावर सप्लाई है यहाँ से चार्जिंग केस का, अगर आपका चार्जिंग केस ही सही नहीं है तो आपके एयरबड कैसे सही होंगे। तो यहाँ पे हम इसको चार्जिंग पॉइंट लगा के हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं टाइप सी चार्जिंग केबल लगाता हूँ और यहाँ पे हमारा जो लाइट है वो ब्लिंक कर लेता है और चार्जिंग होना स्टार्ट हो जाता है। यानी कि हमारा जो चार्जिंग केस है और चार्जिंग जो पिन है चार्जिंग केस का वो बिल्कुल सही है। यानी कि यहाँ तक हमें ये कंफर्म हो गया कि हमारा जो चार्जिंग केस में किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि जो हमारा चार्जिंग केस है वो चार्ज हो रहा है और चार्ज हो रहा है। तो अब जो प्रॉब्लम आता है मेन हमारा एयरबड का आता है। तो गाइस अब एयरबड में आपने चेक करना है कि आपका एयरबड, अगर आपका एक साइड का एयरबड में प्रॉब्लम है तो अपने उसी वाले एयरबड को चेक करना है। अगर आपके दोनों एयरबड में प्रॉब्लम है तो अपने दोनों एयरबड के साथ ये चीज़ करना है। तो मैं आप सबको दोनों ही एयरबड के साथ आपको बताने वाला हूँ, तो आप सब प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखना। तो अगर आपका एयरबड वर्क नहीं कर रहा है तो आपने सिंपली उसी वाले एयरबड को देखना है। अगर आपके दोनों ही एयरबड वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि चार्ज नहीं हो रहा है या ऑन नहीं हो रहा है, तो उस केस में आपको करना है कि सिंपली अपने चार्जिंग एयरबड को निकाल लेना है और उसके बाद अपने यहाँ पे जो पिन होते हैं इसे अपने ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे देखोगे कि आपके जो पिन है यहाँ पे गोल्डन कलर का जो पिन होता है इसके ऊपर कुछ ब्लैक ब्लैक सा जम जाता है, यानी कि जिसे हम जंग कहते हैं। तो यहाँ पे आप सब देखोगे कि यहाँ पे जो पॉइंट है वो गंदा सा हो गया होगा, ठीक है। उसके बाद हम चार्जिंग केस के अंदर का भी पिन भी देखेंगे। तो यहाँ पे मैं आप सबको दिखा दूँ, अपने भी अपने मोबाइल का जो फ्लैश लाइट है वो ऑन करके देखोगे तभी दिखेगा, क्योंकि अंधेरे के कारण यहाँ पे दिखता नहीं है। तो यहाँ पे जो पिन है वो देखो दो गोल्डन कलर के पिन है, उसे हमने देखना है। तो यहाँ पे भी देखो तो यहाँ पे आपको अगर कोई डस्ट है तो उसे निकाल लेना है, उसे साफ़ कैसे करना है मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे कान साफ़ करने वाले जो एयरबड्स के स्टिक होते हैं उसके ऊपर हमने बॉडी डिओड्रेंट लगाए हैं। और उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर की साइड हम इसे आराम से साफ़ करेंगे। अगर आपके चार्जिंग केस के अंदर कोई डस्ट है तो पहले उस डस्ट को बाहर निकाल लेना है।
और अगर डस्ट नहीं है तो आपको जस्ट इससे सिंपल से इसको साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा अंदर डस्ट तो नहीं है, लेकिन इसके अंदर कुछ ब्लैक ब्लैक सा जम जाता है। तो उसके लिए हमको करना है कि जो ईयरबड्स होते हैं जिसे हम कान साफ़ करते हैं, उसके ऊपर अल्कोहल यानी कि बॉडी जो स्प्रे होता है उसे हमने स्प्रे किया है, तभी इसका कलर जो येलो दिख रहा है आपको। और इसके अंदर बहुत ही आराम से हमें चा साफ़ कर लेना है। तो हम यहाँ पे दोनों ही एयरपिन को साफ़ कर लेते हैं ताकि साफ़ ही हो जाए अच्छे तरीके से। उसके बाद आपको करना है क्या, सिंपली हमें इस एयरबड्स के ऊपर भी जो गोल्डन पिन होता है इसको भी हम साफ़ कर लेते हैं। तो आप चाहो तो अगर आपके दोनों ही वर्क नहीं करते तो दोनों के ऊपर साफ़ कर सकते हो। अगर आपका एक साइड का वर्क नहीं कर रहा तो सिर्फ आप उसी वाले साइड को साफ़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आप सबको दोनों ही के ऊपर साफ़ करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे और यहाँ पे जो ब्लैक ब्लैक सा है उसे थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। अगर आप सब का साफ़ हो जाए तो अच्छी बात है। तो यहाँ पे साफ़ हो जाता है, उसके बाद ही आपका जो एयरबड है वो चार्ज होना हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है, कई बार जो यहाँ पे ब्लैक जो जंग लग जाता है उसकी वजह से हमारा जो पावर इसके अंदर नहीं आ पाता है, इसके कारण हमारा जो एयरबड है वो चार्ज नहीं हो पाता है। इसके कारण जो आपका जो चार्ज ही नहीं होगा तो आपका जो एयरबड है वो वर्क नहीं करेगा, यानी कि उसमें लाइट भी ब्लिंक नहीं करेगा। तो यहाँ पे हमारा जो केस भी साफ़ हो चुका है और चार्जिंग पिन भी साफ़ हो चुका है एयरबड के। तो अब हम इसको करना है क्या, सिंपली चार्जिंग केस में रख देंगे और रखने के बाद आपको करना क्या है, इसे हमने चार्जिंग केस में लगा देना है। तो यहाँ पे मैं दोनों ही एयरबड को चार्जिंग केस में रख देता हूँ और रखने के बाद आपको करना है क्या, सिंपली कम से कम आपको दो घंटे इसको चार्जिंग पिन के साथ लगा के छोड़ देना है। और दो घंटे के बाद आप देखोगे कि आपका जो एयरबड है वो चार्ज हो जाएगा और चार्ज होना स्टार्ट भी हो जाएगा। उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सो भी सॉल्व हो जाएगा, यानी कि आपका अगर एक साइड ऑन नहीं हो रहा था या कनेक्ट नहीं हो रहा तो, तो आप सब देखो कि आपका जो एयरबड है उसमें लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपका लाइट ब्लिंक कर गया तो समझ लेना कि आपका जो एयरबड है वो बिल्कुल सही है और अब अब चार्ज होना स्टार्ट हो गया। तो अब ये आपके फ़ोन के साथ और स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट भी हो जाएंगे। तो गाइज़ ये जो ट्रिक है आप सब इसको यूज़ कर लीजिएगा और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताना कि आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ या नहीं। और अगर आप सबको इससे रिलेटेड मुझसे कुछ भी पूछना हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो गाइज़ आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।